दोस्तों, अगर आपके फ़ोन का भी Touch Screen सही से काम नहीं करता है, बहुत ज़्यादा हैंग होता है, आप अपने फ़ोन में कोई भी एप्लीकेशन ओपन करते हैं, कोई भी गेम खेलते हैं, टच पूरा पूरा हैंग होने लगता है, तो इस video में मैं आपको बताने वाला हूं आप किस तरीके से फ़ोन के टच प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, आपके फ़ोन का टच हैंग कर रहा हो, सही से काम ना कर रहा हो, तो वह आपका प्रॉब्लम हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। क्योंकि आपने एक चीज़ नो, ज़रूर नोटिस किया होगा, जब हमारे फ़ोन का टच हैंग होता है ना तो कहीं कहीं काम नहीं करता, आप कितना भी टच करो वह सही से काम नहीं करता है। लेकिन इस सेटिंग्स को करने के बाद आपके फ़ोन का जो टच प्रॉब्लम है वह हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। तो उसके लिए करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद नया सेटिंग करना होगा, जो कि हिडन सेटिंग होता है, जो कि आपको खुद से आपको अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना होगा। तो वह सेटिंग कौन सा है, उसे कैसे यूज करना है, तो video को ज़रा सा भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए उस सेटिंग के बारे में जानते हैं। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और video को एक लाइक कर दें। तो चलिए फ्रेंड, टाइम ना वेस्ट करते हुए हम करते हैं video को स्टार्ट। और मेरा नाम जितेंद्र है और आप देख रहे हैं YouTube channel technical Somu YouTube channel. तो चलिए दोस्तों, जानते हैं आप किस तरीके से आप अपने फ़ोन के टच प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। आपके फ़ोन का टच हैंग कर रहा, सही से काम ना कर रहा हो, वह सारा प्रॉब्लम आपका ठीक हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड, हम जानते हैं उसे कैसे ऑन करना है, कैसे अप्लाई करना है अपने फ़ोन के अंदर। तो सबसे पहले अपने सेटिंग को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे हम सेटिंग को ओपन कर ले रहे हैं। उसके बाद थोड़ा सा फ्रेंड स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको फ़ोन में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग के नाम से। इस सेटिंग पे आपको एक बार क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी नाम से देख सकते हैं, एक्सेसिबिलिटी नाम से एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपके फ़ोन के अंदर एक सेटिंग देखने को मिलेगा, टच एंड होल्ड डिले नाम से एक सेटिंग आपको देखने को मिलेगा। इस सेटिंग पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं तीन ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, एक शॉर्ट का मिलेगा, एक मीडियम का मिलेगा, एक लॉन्ग का मिलेगा। जी हाँ फ्रेंड, आप देख सकते हैं कि आपका जो जो कौन किस जगह पे आपका सेटिंग हुआ है कि आपके फ़ोन का जो डिस्प्ले है ना दोस्तों, जो सही से काम नहीं कर रहा, तो आपका देख सकते हैं आपके फ़ोन के अंदर होगा मीडियम पे, मीडियम पे होगा, इसलिए आपका फ़ोन का जो डिस्प्ले है ना सही से टच जो है काम नहीं कर रहा। इसको आपको क्या करना है, लॉन्ग पे कर दीजिएगा, कर दीजिएगा तो और काम नहीं करेगा, आपको शॉर्ट पे कर देना है, क्योंकि शॉर्ट पे करेंगे तो फटाफट काम करेगा। तो यहाँ पे ये मीडियम पे आपके फ़ोन में होगा तो आप इसे शॉर्ट पे कर देंगे। जैसे आप शॉर्ट पे करेंगे तो आपका जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका यहाँ शॉर्ट पे हो गया। यहाँ पे शॉर्ट पे आपको कर देना है ये पहला सेटिंग था दोस्तों। अब हम आपको दूसरा सेटिंग बता रहे हैं। दूसरा सेटिंग के लिए आपको क्या करना है, दूसरा सेटिंग के लिए यहाँ से कट कर देना है और अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में चले जाना है। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में क्या करना है फ्रेंड कि आपको सबसे पहले आपको चेक करना है, यहाँ जो आपका लोगो होगा, प्रोफाइल होगा, इस पर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे देख सकते हैं मैनेज ऐप का ऑप्शन होगा, यहाँ पे एक बार टैप कर देना है। जैसे आप टैप करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं मैनेज का ऑप्शन होगा, मैनेज पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ आपका फ़ोन में जितना सारा एप्लीकेशन होगा आपको यहाँ पे देखने को मिल जाए। यहाँ पे देख सकते हैं कि इंस्टॉलेड का ऑप्शन है, यहाँ पे एक बार क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे नोट इंस्टॉलेड का ऑप्शन है, नोट इंस्टॉलेड पे एक बार क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके फ़ोन, जब से आप फ़ोन लिए हैं तो आप जितने भी एप्लीकेशन को डाउनलोड किए हैं आपने अपने फ़ोन के स्क्रीन से तो आपने उसे डिलीट कर दिया है, रिमूव कर दिया है, मगर ये एप्लीकेशन प्ले स्टोर के देख सकते हैं, प्ले स्टोर के मैनेज के अंदर नोट इंस्टॉलेड, यहाँ पे नोट इंस्टॉलेड के अंदर आपके जो डाटा है ना, जो जो प्रोसेसर है ना फ्रेंड, जो प्रोसेसर होता है, जो हमारा फ़ोन का प्रोसेसर होता है, उसमें डाटा को ये हमारा एमबी को कैच करके हमारा स्टोरेज को यहाँ पे फुल करके रखा है, जिसके कारण से क्या होता है कि हमारा फ़ोन जो है दोस्तों हैंग करने लगता है, लैग करने लगता है गेम खेलते समय, हमारा जो डिस्प्ले है सही से काम नहीं करता है। तो आपको यहाँ पे दोस्तों करना क्या होगा ना कि आपको यहाँ से एक एक करके यहाँ से सिलेक्ट करना होगा। ऐसे जो जो है आपका सिलेक्ट करना होगा, आपको सिलेक्ट करके यहाँ से आपको यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ पे जो डिलीट का ऑप्शन है यहाँ से डिलीट करना होगा और यहाँ से रिमूव करना होगा। जब आप यहाँ से कर देंगे डिलीट तो आपको इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ से डिलीट कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड आपको करना क्या होगा, ये तो आपको दूसरा नंबर का सेटिंग था, और आपको उसके बाद क्या करना है, तीसरा नंबर का जो सेटिंग है ना दोस्तों, आपको यहाँ से बैक चले जाना है। यहाँ से बैक जाने के बाद आपको क्या करना है, फिर से आपको अपने फ़ोन के सेटिंग में आ जाना है। और सेटिंग में आने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपके फ़ोन के अंदर एक सेटिंग देखने को मिलेगा सॉफ्टवेयर अपडेट के नाम से। तो आप सॉफ्टवेयर अपडेट के नाम से अब सेटिंग होगा, तो आप उस सेटिंग पे क्लिक करके आप देख लीजिए कि आपके फ़ोन के अंदर कोई अपडेट तो नहीं ना आया है। अगर आपके फ़ोन के अंदर कोई अपडेट आया होगा तो उसे क्या करना है, अपडेट कर लेना है। देख सकते हैं हमारे फ़ोन के अंदर कोई भी अपडेट नहीं आया है। अगर आपके फ़ोन के अंदर कोई भी अपडेट आया होगा, एमबी में होगा, जीबी में होगा, तो आप उसे क्या करना है, आपको अपडेट कर लेना है। जब आप अपडेट कर लेंगे और उसके बाद अपने फ़ोन को चलाएंगे, आपके टच जरा सा भी नहीं रुकेगा, ना गेम खेलते समय, ना आप जितना लंबा बात करेंगे या कुछ भी आप अपने फ़ोन से टाइप करेंगे, आपका फ़ोन बिल्कुल डिस्प्ले टच एकदम सही से काम करेगा, एकदम पानी की तरह दोस्तों चलेगा। आप इस सेटिंग को एक बार अपने फ़ोन के अंदर अगर अप्लाई कर लेते हैं तो आपका जो फ़ोन है टच है एकदम नया के जैसा बन जाएगा। तो I hope दोस्तों हम वीडियो में इसी सेटिंग के बारे में बता रहे थे, इसी फ्यूचर के बारे में बता रहे थे। हमारे वीडियो से कुछ सीखने को मिली हो, वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।